नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो kanya rashi वाले जातकों के लिए बेहद खास और बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज किस तरह का कार्य करना है, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें और इस वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज जीवन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण और संतुलित सोच आपके अंदर बेहतरीन परिवर्तन लाएंगे तथा समस्याओं को उचित रूप से सुलझाने से भी समर्थ रहेंगे। रचनात्मक कार्य में रुचि बढ़ेगी और कुछ समय एकांत अथवा धार्मिक स्थल पर भी व्यतीत होगा। भूमि अथवा परिवार संबंधी किसी भी वाद विवाद शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का भी प्रयास करेंगे और अन्यथा विवाद बढ़ सकता है। आपको अपने परिश्रम में अनुकूल परिणाम नहीं मिलेंगे, परंतु भविष्य में अपनी मेहनत अवश्य रंग लाएगी। पारिवारिक व्यवसाय में संबंधित कार्यों पर भी अधिक ध्यान देने की भी जरूरत होगी। मार्केटिंग संबंधी कार्य आज उचित रूप से संपन्न हो जाएंगे और गैर कानूनी कार्यों के प्रति ध्यान केंद्रित हो सकता है, परंतु सावधान रहे, इसकी वजह से आपके मान सम्मान पर खास भी कमी आएगी। पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा तथा कुछ समय से परिजनों के साथ हास्य व परिहास व मनोरंजन में भी व्यतीत होगा। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, किसी प्रकार की चिंता ना करें, परंतु अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग भी रखना भी जरूरी होगा। और आज का आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं सफेद और आज का आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं आठ। अपने सीमितों विचारों से बाहर निकलकर दुनिया की तरफ देखने की अपने आवश्यकता होगी और दायरे में रहने की वजह से आपके अंदर नकारात्मक तो बन रही है, लेकिन आप अपनी क्षमता को पूरी तरह से इस्तेमाल भी नहीं कर पा रहे हैं। परिवार के किसी व्यक्ति के प्रति बनी नाराजगी को दूर करने के लिए व्यक्ति का नजरिया भी समझने का कोशिश आवश्यक होगी। करियर से संबंधित आज की अपनी प्रगति को हो ही सकती है, लेकिन इसकी वजह से आपका भी ईगो में भी बढ़ेगा। बात का ध्यान रखना जरूरी होगा। आप और अपने पार्टनर के विचारों में भिन्नता होने के कारण मिलकर कोई निर्णय ले पाना कठिन हो सकता है। त्वचा से संबंधित विकार दूर होने लगेंगे और आज पिता के साथ संबंध के मामले में कुछ खास सतर्कता रहने की भी जरूरत होगी। संबंधित बड़ा काम संभव है और किन्नरों को वस्त्र भेंट करें। किसी निकट की महिला का व्यवहार परेशानियां बन सकती है और कामकाजी महिलाओं को अधिक अनुकूलता रह सकती है। शक्ति का विशेष पूजन करें।
आपका ही निर्णय बदलना पड़ सकता है। अपनी बड़ी उम्र के मित्र के कारण लाभ भी हो सकता है और भैरव बाबा को चोला चढ़वाएं। परिजन के साथ विवाद में ना पड़े और अधिक वर्ग को अच्छा अवसर मिल सकता है। शनिदेव को काले तिल चढ़ाएं। कोशिश कीजिए कि अपने काम में एकाग्रता बनी रहे और नई जगह की यात्रा लाभकारी रह सकती है। गोविंद दबो शस्त्रों का पाठ करें। मानसिक उठापटक के बाद भी लाभ की स्थिति बन सकती है। यथासंभव मानसिक खलल से बचे और गौशाला में पानी के लिए धनराशि भेंट करें। जरूरी नहीं है कि हर इच्छा पूरी हो, इसके थोड़ा धीरज रखें और निकट के संबंध विचित्र अनुभव दे सकते हैं। हनुमान जी को जनौआ चढ़ाए। साझेदारी बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं। फैक्ट्री या गोदाम संबंधी परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर लीजिए। गणेश भगवान को सरसों के तेल में घुलाकर सिंदूर चढ़ाएं। किसी महिला के साथ या महिला संबंधी विवाद में ना उलझें। मन चाही सफलता मिल सकती है। और श्री रामचरितमानस का बालकांड का मंगलाचरण पाक का पाठ करें। और आज आपको यह ग्रह स्थिति पूर्णतः अनुकूल है। आज आध्यात्मिक और अध्ययन संबंधी कार्यों में बेहतरीन समय व्यतीत होगा। कोई शुभ सूचना भी मिलेगी। सामाजिक तथा राजनीतिक कार्य में अपना पश्चात बढ़ाने का भी समय उत्तम रहेंगे। संतान की पढ़ाई से संबंध कुछ चिंता रहेगी। अजनबी लोगों का भरोसा ना करें और ध्यान रखें कि आलस या बहुत अधिक सोच विचार करने से समय व्यर्थ हो सकता है और इससे आपकी कार्य क्षमता पर भी प्रभावित होगा। व्यापारिक गतिविधियों से सुधार आएंगे। सिर्फ थोड़ी सी सूझबूझ से काम लेने की भी जरूरत होगी। यह समय उपलब्धियां वाला है और योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्य को अंजाम दे आर्थिक स्थिति में बेहतर होगी। दाम्पत्य जीवन में नजदीकियां बढ़ेगी। छोटी मोटी नकारात्मक बातों को नजरअंदाज करें और प्रेम संबंधों भावना प्रदान बने रहेंगे। छाती से संबंधित कुछ परेशानी रहेगी, परंतु यह मौसमी बदलाव की वजह से ही सर्दी से अपना उचित बचाव करें। और आज का जो रहने वाले नए लोगों के साथ जान पहचान बढ़ाते समय सतर्कता रखने की भी जरूरत होगी। गलत व्यक्ति के साथ परिचय होना आपके लिए मानसिक और आर्थिक स्वरूप से नुकसानदायक हो सकता है। अपनी भावनाओं पर काबू करना आपको सीखना होगा और करियर से संबंधित के लिए निर्णय में परिवार के लोगों का साथ मिल पाना मुश्किल हो सकता है। पार्टनर से दूर रहना आपके लिए, पार्टनर के लिए तकलीफदायक होगा। शरीर से बढ़ते डाइट्रेंस को कम करने का भी कोशिश करें। और आज आपको बहुत अधिक व्यस्तता के बावजूद आप अपने परिवार व संबंधियों के लिए समय निकालेंगे तथा खुशनुमा समय व्यतीत होगा। अपने कार्य कुशलता द्वारा उम्मीद से ज्यादा लाभ होगा। पिछले कुछ समय से चल रही अस्त व्यस्त दिनचर्या में ठहराव आएंगे कि आज किसी की प्रकार का यात्रा करने से परहेज करें। कुछ विरोधी आपके लिए विपरीत परिस्थितियां बना सकते हैं, इसलिए किसी पर भी अधिक विश्वास ना करें और चौकन्ना रहने का भी जरूरत होगी। घर के किसी भी सदस्य को स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा चिंता रह सकती है। और आज व्यावसायिक गतिविधियों घर पर रहकर ही सुचारू रूप से क्रियात्मक होती जाएगी। आप फोन और संपर्कों के माध्यम से सब व्यवस्था हो जाएगी। शेयर आदि के में निवेश करने का उत्तम समय है, परंतु पहले से उसके बारे में उचित जानकारी अवश्य लें। पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित तालमेल से घर का सकारात्मक ऊर्जा व्याख्यात रहेगी, परंतु विवाहेतर संबंधों से दूरी बनाकर रखने की भी जरूरत होगी। सिर दर्द और माइग्रेन की समस्या परेशान करेगी। वादी और बासी भोजन खाने से परहेज करें। और आज आपका अधिकतम वक्त परिवार के लोग और व्यक्तिगत रिलेशनशिप को ठीक करने में ही आप व्यतीत करेंगे, जिसकी वजह से आपको मानसिक समाधान तो प्राप्त होगा, लेकिन किन रिश्तों पर कितना निर्भर रहता है और कितना ध्यान देना है, इस बात का समझने की आवश्यकता होगी। काम से संबंधित बड़ा प्रोजेक्ट मिलेंगे। मित्र द्वारा मिल हुए प्रपोजल और सोच विचार का समझकर ही बोलें और घुटनों से संबंधित तकलीफ दूर को दूर करने की कोशिश करनी होगी। आज का दिन पारिवारिक तथा आर्थिक दोनों दृष्टि से शुभ, लाभदायक, फलदायक है और यह समय आपको रचनात्मक कार्यों में व्यस्त व्यस्त रखेंगे। वे व्यक्तिगत कार्यों में बेहतरीन समय से व्यतीत होने से मानसिक शांति अनुभव होगी। बच्चों या युवा वर्ग का अपनी पढ़ाई व कैरियर की तरफ से पूरा ध्यान देने की जो भी जरूरत होगी। अपने विचारों को प्राथमिक दे। कभी कभी आप दूसरों की बातों में आकर अपना नुकसान कर बैठेंगे और आज की ग्रह स्थिति भी कुछ ऐसी रहने वाली है, इसलिए स्वयं पर ही भरोसा रखना सीखें और कभी-कभी वाणी में कठोरता की वजह से संबंधों में दरार आ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपकी छवि पर प्रतिष्ठा बढ़ेगी और कार्य कर्मचारियों तथा स्टाफ पर पूर्ण सहयोग रहेगा। कार्य की में प्रगति होगी, परंतु नया शुरू करने के लिए समय अनुकूल नहीं है, इसके लिए भी कुछ इंतजार करना जरूरी होगा और पारिवारिक माहौल सुकून भरा रहेगा। सभी सदस्यों को आपसी तालमेल बेहतरीन होने से घर में खुशनुमा वातावरण बना रहेगा। कफ, नजमा जैसी परेशानी रहेगी। सर्दी से अपना बचाव स्वयं तथा मौसम के अनुकूल उचित आहार लेने की भी जरूरत होगी। काम से संबंधित बातों के अपना उत्साह कम दिखने की वजह से आपको दी हुई जिम्मेदारी पर भी वापस ली जा सकती है। आपको परिवार और अपने काम के प्रति अधिक जागरूकता दिखाने का भी आवश्यकता होगी। अपनी मनमौजी स्वभाव के।